आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। GST पे जो पोर्टल पर OPTION आया है किस चीज़ का, कम्युनिकेशन विद टैक्स पेयर, इस OPTION को अच्छी तरीके से कैसे USE करें। सर ये कौन से OPTION की बात कर रहे हो? आप पोर्टल पर जाकर इस OPTION को चेक करना, ये कहाँ पर मिलेगा, सर्विसेज में मिलेगा, यूजर सर्विसेज में, और कम्युनिकेशन बिटवीन टैक्स पेयर के नाम से मिलेगा। अब ये OPTION आ तो गया, इसके फ़ायदे समझिए कि इस OPTION के फ़ायदे क्या हैं और इसे कैसे USE करना है। सर फ़ायदे आप बता दो क्या हैं फ़ायदे इसके। पहला फ़ायदा मैं आपको बताता हूँ। मैंने क्या करा कि मैं कुछ लोगों से माल परचेज करके लाया और मेरे पास उनका बिल भी था, ठीक है, सारी चीज़ें थी, लेकिन उन्होंने अभी तक अपनी G S T R one file नहीं करी थी, या जो G S T R one file करी थी वो गलत फाइल कर दी थी। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं कंपोज पर जाऊँगा और कंपोज पर जाने के लिए notification to, notification to supplier करूंगा। क्या करूंगा, नोटिफिकेशन टू सप्लायर, कि भाई तुम मेरे सप्लायर हो और मैं आपको नोटिफाई करना चाह रहा हूं। मैं यहाँ पर उनका GST नंबर डालूंगा और यहाँ पर अपना सब्जेक्ट डालूंगा। सब्जेक्ट हमारा 50 कैरेक्टर का होगा। इसके बाद मुझे डालना क्या है, यहाँ पर मैं ये डालूंगा कि एक्शन रिक्वायर्ड, कि भाई यहाँ पर ना मेरे पास मिसमैचिंग की चीज़ें आ रही हैं, आपने कुछ चीज़ों को अपने पोर्टल पर सही से नहीं डाला। मैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट टाइप डालूंगा, डॉक्यूमेंट नंबर डालूंगा, जो मेरा बिल होगा वो डालूंगा, और उसके बाद मैं यहाँ पर पूरा का पूरा यहाँ पर पूरा का पूरा लिख दूंगा कि भाई मैंने अप्रैल में आपसे ये माल परचेज करा था और आपने अभी तक अपना बिल नहीं डाला, और अगर डाला है तो ये गलत डाल दिया है। जैसे ही मैं ये वाली चीज़ उसे सेंड करूंगा तो उसके पास मैसेज जाएगा, उसके पास मेल जाएगी और उसके पास पोर्टल पर भी ये चीज़ चली जाएगी। अब सबसे पहले उसके मन में एक डाउट आएगा कि भाई ये वाली जो चीज़ें मेरे को व्हाट्सअप आई है या जो मेल आई है ये कहीं GST डिपार्टमेंट से तो नहीं आ गई, ये कहीं GST ऑफिसर से तो नहीं आ गई। तो जो अगर आप कम्युनिकेशन करते हो पोर्टल के माध्यम से, ठीक है ना, वो माध्यम से अगर आप करते हो तो वो उस बातों को ज़्यादा सीरियस लेगा और आपका रिसिपिएंट आपको रिप्लाई भी करेगा, नहीं तो अपने सीए से कहेगा, अपने प्रोफेशन से कहेगा कि भाई ये क्या चीज़ आ गई, जरा इसका रिप्लाई दो। तो यहाँ पर इस बात को अब समझना है कि अगर, अगर मेरे सप्लायर ने कोई गलती कर दी है तो मुझे उसे फ़ोन पर बताना नहीं है, व्हाट्सएप पर नहीं बताना, मेल पर नहीं बताना। सबसे पहले मुझे यहाँ से उसे इंटीमेट करना है उसके बाद फ़ोन व्हाट्सएप मेल पर बताते रहना, जिससे कि उसके रिकॉर्ड में ये चीज़ चली जाए, पोर्टल के रिकॉर्ड में ये चीज़ चली जाए कि हाँ भाई ये चीज़ कंप्लेंट हो चुकी है। अब ऐसी आपकी भी कंप्लेंट हो सकती है। कैसे कंप्लेंट हो सकती है? अभी मान लो मेरे पास इनबॉक्स में एक मैसेज आ गया कि भाई आपने अभी तक अपनी रिटर्न फाइल नहीं करी है और हमने आपसे माल परचेज करा था, हमने आपसे सर्विस ली थी। तो जैसे ही मेरे पास नोटिफिकेशन आएगी किससे, मेरे रिसिपिएंट से, तो मैं उसे चेक करूँगा और उसे चेक करने के बाद मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा कि भैया हमने वाली रिटर्न इस डेट को फाइल करी थी और साथ में अटैचमेंट भी लगा दूंगा, हमने आपका बिल डाला है, जिससे कि मेरे ऊपर कोई जवाबदेही ना रहे। तो यहाँ पर जो कम्युनिकेशन बिटवीन टैक्स पेयर है ये एक बड़ा अच्छा साधन है। आपके GST में कोई भी गलतियाँ अगर आपकी हो गई हो, कोई बिल आपके टू ए में ना आ रहा हो, टू बी में ना आ रहा हो, तो यहाँ से आप उसे कम्युनिकेट कर दें। इससे क्या रहेगा, एक रिकॉर्ड भी रहेगा। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन ये आता है कि सर अगर मान लो मैंने कोई गलती, मेरे रिसिपिएंट से मैंने माल परचेज करा, माल परचेज करने के बाद ठीक है ना, बिल मेरे पास है, सारी चीज़ें मेरे पास है और मैं यहाँ पर कम्युनिकेट कर देता हूँ, तो क्या मुझे उसके बाद आईटीसी मिलेगा? नहीं भाई, ऐसी बात नहीं है। आईटीसी लेने के लिए तो आपको अपनी आईटीसी की सारी कंडीशन चेक करनी पड़ेगी। ये OPTION तो इसलिए है कि भाई जो भी आपको कम्युनिकेशन करना है अपने सप्लायर से, अपने रिसिपिएंट से, वो दोनों सप्लायर और रिसिपिएंट से आप यहाँ पर ही कम्युनिकेट करें, ठीक है, इसके अलावा कहीं और पर कम्युनिकेट ना करें। तो इस पर करना कैसे है, तो सबसे पहले अगर मुझे किसी को कुछ भेजना है तो मैं क्या करूंगा, कंपोज करूंगा। तो कंपोज में नोटिफिकेशन टू सप्लायर या नोटिफिकेशन टू रिसिपिएंट। अगर मेरा रिसिपिएंट है, अगर मुझे उसे कुछ भेजना है तो मैं वो डालूंगा, नहीं तो मैं सप्लायर को। अब यहाँ पर क्या चीज़ है, एक्शन रिक्वायर्ड। एक बार एक्शन रिक्वायर्ड को आप देख लो, कहला कहता है पहले फाइल मिसिंग डॉक्यूमेंट, कि भाई ये वाली चीज़ें मिसिंग है, मेरे पास ये बिल आया ही नहीं। दूसरी चीज़ कहता है रिजेक्टेड अमेंडमेंट रिक्वायर्ड, कि भाई ये जो आपने बिल भेजा है मैं इसे रिजेक्ट कर रहा हूँ और आप इसमें अमेंडमेंट करो। तीसरा क्या है, rejected wrongly send to me, कि भाई ये बिल मेरा नहीं था, ये बिल मेरा नहीं था, इसे मैं क्या कर रहा हूँ, रिजेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। चौथा क्या है, री अपलोड डॉक्यूमेंट की किसी डॉक्यूमेंट को मुझे अपलोड करना है। तो यहाँ पर जो भी आपके पास नोटिफिकेशन आएगी तो आप ये चीज़ यहाँ पर डाल दोगे। फिर एक पेमेंट मेड का OPTION भी ये है कि भाई हमने आपके इस बिल की पेमेंट मेड कर दी है। तो इस तरह के OPTION इन्होंने यहाँ पर दिए हैं। सर क्या इसमें कोई सा भी मंथ सिलेक्ट हो जाएगा? हाँ जी, इसमें कोई सा भी मंथ, कोई सी भी ये चीज़ें सिलेक्ट हो जाएंगी। लेकिन इसमें सबसे बड़ी दिक्कत क्या आ रही है, देखो जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर यह भी पता आपको लग जाएगा कि भाई आपने अपने यहाँ से कितने कम्युनिकेशन भेजे हैं। जैसे यहाँ पर है out outbox notification and reply send. अब यहाँ पर देखो मैंने क्या भेजा था अपने सप्लायर को, यहाँ पर अपने रिसिपेंट को मैंने क्या भेजा था कि भाई हमने अपनी G S T R one file कर दी है और आप काइंडली चेक कर लें कि 28 सितंबर को हमने ये नोटिफिकेशन उन्हें भेज दी कि हमने अपनी G S T R one file कर दी है, आप चेक कर लीजिए कि आपका बिल आपके यहाँ पर शो हो रहा है या नहीं। तो इस तरीके से कम्युनिकेशन करके आप काफ़ी अपनी चीज़ों को यहाँ पर अकाउंट फॉर कर सकते हो, आप यहाँ पर अपनी चीज़ों को एक तरीके से डॉक्यूमेंटेड कर सकते हो। और अगर आपके पास इनबॉक्स में कोई चीज़ें आती हैं तो आप यहाँ पर, ठीक है ना, उसका रिप्लाई भी करना आपको चाहिए। लेकिन यहाँ पर एक शिकायत आ रही है कि सर इसमें जो मंथ सेलेक्ट कर रहे हैं तो कई बार मंथ पूरे नहीं आ रहे, तो वो पोर्टल की गलती है, पोर्टल अपनी उस गलती को जल्दी ही सुधार लेगा। लेकिन इस तरह की सर्विस का आप USE ज़रूर करें। जैसे अभी आपको पता है आखिरी महीना चल रहा है, अगर किसी भी व्यक्ति ने आपके बिलों को नहीं डाला तो उसके बाद आपको आईटीसी नहीं मिलेगा। तो आप अपने अकाउंट्स वाले बिंदु को यहाँ पर लगा दीजिए कि भाई सब लोगों को ऐसे कम्युनिकेशन भेज। जब उस व्यक्ति पे बहुत सारे कम्युनिकेशन जाएंगे, उसके मोबाइल पर जाएंगे, मेल पर जाएंगे, पोर्टल पर जाएंगे, तो हो सकता है वो सारी चीज़ों को ठीक कर दे। आशा करता हूँ आप अपनी जर्नल प्रैक्टिस में इस OPTION को USE करेंगे। अगर ये OPTION आपको अच्छा लगा हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, ठीक है। ये OPTION बहुत लोगों को पता तो है लेकिन वो USE नहीं कर रहे, ये महीना बहुत ज़रूरी है, आप इसमें इसे USE कर लें। चलिए जी, इस महीने की मैगजीन आपको कोरियर मिल गई होगी सब लोगों को, और अगर आपको कोरियर वगैरह कुछ नहीं मिला है तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं कि सर हमारी मैगजीन का क्या हुआ। और अगर आपको नवंबर की मैगजीन सब्सक्राइब करनी है या अक्टूबर की मैगजीन सब्सक्राइब करनी है तो इस नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, जिससे हम आपको मैगजीन दे दें। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। Thank you for watching.